तो प्रेप्रेशन ओफ बेंजीन बेंजीन को बनाने के दो तरीकें इंडस्ट्रियल और लेबार्टरी इंडस्ट्रियल मेथड में हमें ख्याल रखना पड़ता है कि रियक्टन्स जब पड़क्ट बने तो सफते हूं और लेबार्टरी मेथड में हमें इस चीज़ का ख्याल तो यह आपको कि इंडस्कियर मेथन पढ़ रहे हो फॉर्द प्रेपरिशन ऑ बेंदीन नमबर वन फ्रॉं साइक्लो एक्जीन चे कारवन के साथ अगर बारा है जनू तो आप से साइक्लो एक्जेन बोलते हो अगर आप अगर इसमें से आप छे एक्जन निकाल दो तीन के माल कर दो तो यह बैंजीन बन जाएगा और डान इट इन प्रेशन ऑ प्लाटिनम और प्लाडियम एक्टमरेचर ऑफ 250 डिग्रेशन तो तीन हैट्जन के मालिकल निकल जाएगे वीया बैंजीन नमबर टू फ्रॉंग एस्टीलीन या इथाइन C2H2 मतब CH triple bond CH को और गैनो निकल केटलिस्ट और 70 डिग्रेशन या फिर copper tube और 300 डिग्रेशन पर इसको हीट करो तो यह convert हो जाएगा बैंजीन में से पोलीम्रेशन कहते हों पोलीम्रेशन ऑफ अलकाइन मतलब यह C2H2 है थ्री मालिकल मिलकर बन जाएंगे C6H6 बैंजीन नमबर त्री फ्रॉंग अलकेन ओपन चेन हाइड्रो कार्बन ले रहे है अब 6 कार्बन वागा अलकेन ले रहे हो जिसे N-hexane बोलते हूं को स्टेक्षए द्रीच्टेय्ट्षाइ निए भूंज बना लिक मालिक कर्फश्टीक्री यह तरह चार ड्जन एक यह दर से इक इदर से बाकि छे कार्बन के साथ चे अर्जन रह जाएंगे तो यह बन गया बैंजींगे इस डन इन प्रेजन्स ओफ क्रोमिल उक्साइड, एलोमिना, सिलिका एड फॉर फिफ्टी डिग्री सेडिड जुक्के इससे रिंग बनी आप इस एक्षिन को साइक्कलाइजेशन भी बोलते हो आप इसे एरोमिटाइजेशन भी बोलते हो एड एड इस अलसो डन वीट डिफ्टरेंट अलकेंज मतलब अगर साथ कार्बन वाला अलकेंज ले लो एन हैप्टेन ले लो तो बैंजीन के साथ एक मिथाईल बच जाएगा मतलब बनेगा टॉलवीन और अगर अगर आप एन अक्टेन लोग आठ कार्बन लोग तो आप बस छे कार्बन रिंग के अंदर आ जाएगे और दो कार्बन रिंग के बाए होगी मतलब बनेगा इथाईल बैंजीन चली लिबाटरी मेथल्स नमबर वन प्रॉम सोडियम साल्ट ऑफ बैंजोई के सट यह है बैंजीन के साथ सी डब्रोच लगा हुए आप इसमें एन एवच डालो कास्टिक सोडा डालो तो इसका ओएच और एच रिमूब हो जाएगे एच की तिखा पे सोडियम आ जाएगा इस गाल्ड एस सोडियम बेंजोईट और आफ डालो इसने इसको डीच व्यच्दा इसे म्हरूड शीॉट करा दिए आ गार्फ लिल्ला नगिया और इसको सी तुल क्राया unit tet spots अब जानते हो ना यह शी शी फिलगे बलके यह है C6H5, यूकि एक हैच निकला तो यह लगाना, तो इसको एक हैच की जुरूरती यह मिलिया, जब इसके अदर यह एच हैड हुआ, it becomes C6H6, which is benzene, number 2, from phenol, phenol में आप zinc डालो, तो zinc oxygen को remove कर देगा, बनेगा zinc oxide, और एक हैच इसके अंदर add होजेगा, that is benzene, और dust क्यों क्योंकि zinc metal होती है, hard piece होते है, हम इसको scratch करते हैं, और scratch करने पाँ इसकी dust बनती है, इसलिए हमने बोला zinc dust, और zinc dust is a powerful reducing agent, जो दूसरे को reduce करें और खुद हो जाए, oxidized, number 3, from benzene sulfonic acid, यह है benzene, SO3H, इस sulfonic acid, water डालेंगे, in presence of dilute HCl, तो यह बन ज़गा H2, SO4, sulfonic acid, लेगा हो गया, और H, इस phenyl के अंदर एड़वा, तो बन ज़गा benzene, and number 4, from words, fittage reaction, fittage ने words के reaction को improve किया, तो words का reaction के, हम कहते हैं, जब alkyl halide के दो molecules, sodium से मिलते हैं, तो यह बन जाता है sodium halide, और मुझे दो alkyl होते हैं, वो आपस में मिल जाते हैं, और alkyne बन जाते हैं, यह था words reaction, fittage ने कहा, कि अगर दो alkyl halide ले रहे हो, तो क्यों ना, एक alkyl halide ले रहे हैं, और एक aromatic halide ले रहे हैं, तो fittage ने इस reaction को improve कर दिया, words के reaction को, हम उसे बोलते हैं, words, fittage reaction, जैसे, आपने एक लिया, aromatic halide, which is chlorobenzene, और एक लिया, alkyl halide, methyl chloride, तो sodium, इसी तरह से, जैसे उसमें, sodium ने दो halogen को remove किया था, यहां पे remove कर दिया, in presence of ether, तो यह जो phenyl है, इसके साफ methyl substitute हो गया, that is called as methyl benzene, words का reaction था, कि उसमें दोनों alkyl halide ले थे, fittage ने कहा, कि एक alkyl halide, एक aromatic halide, उसने alkyl benzene बना लिए, that is called as words, fittage reaction, जसक चाह То, स्थमें, इसके साफ भूब ने जडिता ले च हो ने एक बातार है, इसWhat बएzeniu, है वे होती हो जिसके रहता है, झाली हो थाली, हो ब्रूणों unfair, विता साफ शोली, घसरे थाख रहाता है, झाली हैं और आश मैं दिःणा उस को भी को आर, जसके चाहाएं दिए, झाल झाल